आप सभी साथियों को प्रणाम, नमस्कार। आज UPTET 2021 upper primary और प्राइमरी दोनों पे चर्चा कर लेते हैं और <clears throat> प्राइमरी के लिए लगातार अपर सॉरी upperprimary के लिए लगातार लोग पूछ भी रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं। तो आप लोगों से बता दें कि अपर upperprimary वाले पे आप लोग देख सकते हैं। <clears throat> upperprimary को लेके जो डेट नेक्स्ट मिलने वाली है इस पर लाइकली डेट दिखा रहा है और लाइकली डेट में आपका है लाइकली डेट डेट फर्स्ट दिसंबर, एक दिसंबर को इस पे डेट लगी हुई है। और अभी कुछ दिन पहले तक यह केस इज नॉट लिस्टेड था, Sugandha and five others upper primary वाला। तो इस पर मतलब जो जो रिजवाइंडर सबमिट करना था वो चीज़ें प्रक्रिया हो रही हैं और जब भी डेट लगे ताकि मतलब डेट तो मिल रहा है, डेट मिल के फाइल टेकअप होगी तभी रिजवाइंडर को सबमिट किया जा सकता है। जैसे अब डेट तो मिलता है, फाइल टेकअप नहीं होती और जब टेकअप नहीं होती है तो रिजवाइंडर सबमिट नहीं हो पाएगा। तो इसलिए फाइल टेकअप वाली समस्या है। फाइल टेकअप जब भी होगी तो रिजवाइंडर सबमिट कर दिया जाएगा और अन्य प्रक्रिया जो भी है वो क्लियर कर ली गई है। ठीक, तो जवाब दाखिल किया जा रहा है। और सुगंधा वाले पे मुझे लग रहा है कि UPTET के साथ अगर संभवतः जब भी होगा तो इसका भी क्लियर एक साथ हो जाएगा। और upperprimary को लेके मैं बता दूँ कि जैसे इसमें सिर्फ सुगंधा एंड फाइव अदर्स छः लोग ही थे। और upperprimary वाले पे तीन क्वेश्चन, एक लोग मैसेज कर रहे थे कि सर कितने क्वेश्चन हैं, तो इस पे तीन क्वेश्चन हैं जो मैं काफ़ी बार पहले भी बता चुका हूँ। और उन क्वेश्चनों पे देखिए किस किस पे नंबर मतलब इशू हो सकते हैं। ये तो कोर्ट में जब क्वेश्चनों पे बहस होगा तभी पता चल सकता है, अभी कुछ कहना असंभव सा है। ठीक, तो upperprimary वाला मैटर जल्द एक दिसंबर को लगेगा। आज संभवतः आज अट्ठाईस तारीख है और अट्ठाईस, हाँ आज अट्ठाईस नवंबर है और अट्ठाईस तो एक दिसंबर को संभवतः इस पर सुनवाई होगी। लेकिन अभी लाइकली है, देखिए अभी इसमें कोई कोर्ट वोट नहीं दिया है, किस बेंच में, किस बेंच आईडी में या कितने सीरियल नंबर पे, ये सारी चीज़ें अभी दिखा नहीं रहा है। तो कहीं ना कहीं लाइकली है। तो आज अट्ठाईस है तो उनतीस तीस तक संभवतः हो सकता है क्लियर हो जाए। क्लियर होगा तो क्लियर होने के बाद आ, बता दिया जाएगा। ठीक है। और प्राइमरी के लिए प्राइमरी के लिए तो मैं प्लस वीडियो डाल चुका हूँ, आप लोग देख चुक देख देख चुके होंगे। और जो प्राइमरी वाली डेट है आ, सिर्फ मतलब सभी पे केसेस नॉट लिस्टेड ही है, एक पे लगने वाली है जो मुझे लग रहा है कि जस्ट एक मिनट। हाँ, जो एक डेट मिली हुई है वो तीस नवंबर है। सॉरी, बीच में फ़ोन आ गया था भैया का, इसलिए थोड़ा होल्ड करना पड़ा। <clears throat> तो जो मतलब U P T E T दो हज़ार इक्कीस वाले प्राइमरी पे जितने सारे डेट थे, किसी पे भी डेट कंप्लीट लगा नहीं लगा नहीं है, सिर्फ एक पे मिला हुआ है, वो भी लाइकली डेट है और एक फाइल पे है और संभवतः उस पर सुनवाई हो। तो तीस नवंबर को लाइकली डेट मिला हुआ है, तो तीस नवंबर को उस पर सुनवाई होने के चांस हैं। ठीक, तो जो भी होगा मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता दूंगा। और U P T E T दो हज़ार उन्नीस वाले के लिए मैं पहले भी बता चुका हूँ कि लाइकली डेट एक दिसंबर मिली हुई है। U P T E T दो हज़ार उन्नीस पे लाइकली डेट है एक दिसंबर और U P T E T दो हज़ार इक्कीस प्राइमरी के लिए आपका जो डेट मिला हुआ है वो वो भी लाइकली संभावित डेट है जो तीस नवंबर है। तो मुझे लग रहा है कि बहुत जल्दी सारी चीज़ें कंप्लीट करके केस स्टेटस शो करने लगेगा, जिसमें कोर्ट बेंच आईडी और भी चीज़ें दिखाने लगेंगी। और upper primary वाले सुगंधा जी वाली फाइल पे भी अभी लाइकली डेट ही आप लोग स्क्रीन पे देख रहे होंगे, cases this case is likely to be listed first December. तो अभी सारी चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं और एक दो दिन में चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। तो फर्स्ट दिसंबर को संभवतः सुनवाई की डेट है, तो हो सकता है सुनवाई हो जाए। धन्यवाद।